हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। तो आप लोग कैसे हैं? तो आप लोग तो सब लोग ठीक ही होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे है सरस्वती पूजा और सरस्वती पूजा के दिन बच्चे ही पूजा करते हैं क्योंकि जो बच्चे पढ़ते हैं, इसे विद्यार्थी लोग होते हैं, स्टूडेंट लोग होते हैं, वही पूजा करते हैं। तो मैं दोनों से करवा रही हूँ पूजा, अनन्या और मुम्मू से। तो मैं मंदिर में ना करके जहाँ पे अनन्या बैठ के पढ़ाई करती है, मैं वहीं पे पूजा करवा रही हूँ। ऐसा कहा जाता है कि जहाँ पे हम लोग पढ़ाई करते हैं तो वहीं पे टेबल पे सरस्वती माँ का पूजा करना चाहिए। तो मैं अपनी मम्मी के यहाँ भी ऐसे ही पूजा किया करती थी, तो मैं इन लोग से भी इसी तरह से करवा रही हूँ। तो थोड़ा बहुत मैं तैयारी कर दी थी इन लोग के लिए क्योंकि उतना आता नहीं है इन लोग को। तो मैं यहाँ पे तस्वीर वगैरह, माला, चुन्नी वगैरह माता रानी को मतलब पहना दी हूँ और अनन्या आ गई है नहाकर पूजा करने के लिए। तो ये देखिए इस तरह से पूजा कर रही है। तो वही मैं बता रही हूँ कि दिया जला दो, धूप जला दो और प्रसाद वगैरह में केला है, लड्डू है, पेड़ा है और कटा हुआ प्रसाद है। ऐसे तो अगर आप चाहें तो सिर्फ मकुन दाना से भी पूजा किया जाता है, कुछ नहीं रहता तो सिर्फ मैं मकुन दाना या तो मिश्री रख के भी पूजा कर देती हूँ। लेकिन कल शाम को थोड़ा मार्केट गई थी तो वहाँ से मैं कुछ पूजा का सामान भी लेते आई थी। तो यहाँ पे पूजा भी अच्छी तरह से हो गया और साथ में मुम्मू भी कर रही है पूजा। और उसके बगल में रखना चाहिए बुक, जो बच्चे पढ़ाई करते हैं वो बुक और एक सादा बुक रखना चाहिए, जैसे सादा कॉपी रखना चाहिए, पेंसिल, रबर, जो भी मतलब नया रहता है या तो पुराना भी रख सकते हैं, साथ में रखा जाता है। और कहा जाता है कि आज के दिन मतलब बुक छूना नहीं चाहिए, मतलब पढ़ाई नहीं करना चाहिए, आज के दिन आराम करना चाहिए, मतलब माता रानी का दिन रहता है तो आज के दिन बच्चे लोग बुक वगैरह बिल्कुल भी नहीं पढ़ते हैं। और तो इस तरह से आज तो उन लोग का छुट्टी है, ऑनलाइन भी नहीं है और साथ में ट्यूशन का भी छुट्टी है। ये देखिए इस तरह से नन्या पूजा कर लेगी। लेकिन कल शाम को मैं गई तो एक बुक भी खरीद के लाई थी सरस्वती माँ का। तो मैं बोली कि बैठ के कथा भी कर लो कि कथा में क्या क्या है। तो वही बोल रही मम्मी ये तो हिंदी बहुत हार्ड है, मैं पढ़ नहीं पाती हूँ, लेकिन वो फिर भी धीरे धीरे बैठ कर पढ़ रही थी। तो ये देखिए मुम्मू से भी नन्या करवाते जा रही है पूजा। तो मुम्मू क्या बहुत छोटी हो जाती है, उसे उतना अच्छी तरह से पूजा करने नहीं आता है, लेकिन थोड़ा बहुत वो भी कर लेती है, टीका लगा लेना, जैसे हाथ पकड़ के हाथ हिला देना, इतना कर लेती है मुम्मू। तो फ्रेंड्स ये देखिए पूजा हो गया है इन लोगों का।
कहते हैं कि ईश्वर ने स्वयं को ब्रह्मा और माया इन दो रूपों में विभक्त कर रखा है। इसी प्रकार राजकुमारी ने और भी अनेक संकेत संकेतात्मक प्रश्न किए तथा धूर्त पंडितों ने उनके।
तो ये देखिए कथा हो चुका है और अब हम लोग कर रहे हैं आरती माता रानी का। तो बुक में ही आरती भी लिखा हुआ था तो मैं पढ़ पढ़ के वही गाते जा रही हूँ। तो उसके बाद पूजा करने के बाद होता क्या है, एक दूसरे को अबीर लगाना चाहिए। कि कहते हैं कि आज के दिन से होली का स्टार्ट हो जाता है, मतलब त्यौहार होली का, तो इसीलिए एक दूसरे को अबीर लगाना चाहिए। बच्चे पैर पे अबीर लगाते हैं और हम लोग बच्चों को मतलब चेहरे पे लगाते हैं।
तो वहीं पे पापा भी आ गए थे आरती सुनकर तो वो भी आरती करने लगे और इस तरह से एक दूसरे को अबीर भी लगा लिए अब माता रानी को प्रणाम भी कर लिए। तो अब हम लोग जाएँगे किचन में किचन में नाश्ता बनाने के लिए। तो ये देखिए इस तरह से पूजा हो चुका अच्छे तरह से। तो देखिए माता रानी कितनी अच्छी दिख रही हैं। तो माता रानी तो अच्छी दिखेंगे ही भाई, माता तो माता होती हैं। तो इस तरह से शाम को भी अनन्या आरती कर लेगी और दीपक वगैरह दिखा देगी। तो इस तरह से मैं अब जा रही हूँ किचन में। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे यहाँ आज बन रहा है नाश्ते में पोहा। तो पोहा बना रहे हैं मेरे मिस्टर। तो यहाँ पे पहले प्याज काट लिए हैं और हरी मिर्च, और ये बहुत अच्छा पोहा बनाते हैं। तो हमेशा पोहा यही नाश्ते में बना देते हैं मॉर्निंग में। तो इस तरह से तेल में डाल देते हैं हींग और छौंका वगैरह लगा देते हैं, हरी मिर्च डाल दिया उसमें और साथ में चला गया उसमें प्याज। तो पहले गर्म हो जाएगा तो उसमें डाल देंगे प्याज वहाँ पे और मूंगफली को पहले ही मतलब भून कर निकाल लेते। तो मैं ऐसे भी मूंगफली को कभी भी घर में रखती हूँ तो उसे फ्राई करके ही डब्बा में रखती हूँ। तो ये कभी भी ज़रूरत पड़े तो फटाफट उसे थोड़ा सा सेकना ही रहता है। तो इधर मैं चूरा को धो रही हूँ मतलब पोहा को धो रही हूँ यहाँ पे। और हमारे यहाँ बिहार में इसे चूरा बोला जाता है, पोहा नहीं बोला जाता है, चूरा बोला जाता है। तो इसे मैं यहाँ पे धो रही हूँ, धो दूँगी तो उससे क्या होता है कि पोहा बहुत ही अच्छा बनता है मतलब फरा फरा टाइप का रहता है गीला गीला नहीं होता है। तो मैं उसे थोड़ी देर पहले ही धो के रख देती हूँ। और जब मसाला अच्छी तरह से भुन जाता है, जैसे मूंगफली हो गया, प्याज हो गया, हरी मिर्च वगैरह दे के सब भुन जाता है तो कभी भी पोहा बनाइए तो आपको मतलब गैस से कढ़ाई को नीचे रख देना चाहिए, उसके बाद पोहा डालना चाहिए। अगर आप कढ़ाई चढ़ा कर पोहा बनाएँगे तो होता क्या है, पोहा थोड़ा चिम्मट टाइप का मतलब कड़ा टाइप का हो जाता है, जो स्वाद नहीं लगता है। तो हम लोग कभी भी बनाते हैं तो इस तरह से ही बनाते हैं। तो ये देखिए मोमो यहाँ पर रोना स्टार्ट कर दी है। जैसे ही नाश्ता हो गया तो मोमो को गेम खेलना था तो नन्या नहीं खेलने आ रही थी, तो इसलिए वो रो रही है काफ़ी यहाँ पे कि मुझे खेलना है। तो इसलिए हम लोग भी आ गए यहाँ पे थोड़ा बहुत उसे मनाने के लिए, खेलने के लिए। तो इस तरह से हम लोग बैठ गए कैरम खेलने के लिए। तो फ्रेंड्स बहुत ही ठंडी है पटना में, इतना ठंडी है कि मत पूछिए। दो दिन पहले बहुत ही बारिश हुआ था, तो बारिश होने के बाद और ठंडी बढ़ चुका है यहाँ पे। तो हम लोग क्या करते हैं, ठंडी में थोड़ा रजाई वगैरह में बैठ जाते हैं और जो भी गेम वगैरह खेलना होता है थोड़ा बहुत हम लोग खेल लेते तो होता क्या है, बच्चे भी खुश हो जाते हैं।
तो आज ऊनो नहीं हो रहा है भाई, आज हो रहा है कैरम। तो कैरम तो मुझे उतने अच्छी तरह से नहीं आता है, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत बैठ जाती हूँ कि ये लोग खुश हो जाते हैं। देखिए कितना खुश हो गए नन्या और मुम्मू। तो हम लोग नाश्ता कर लिए, नाश्ता के बाद फिर चाय वगैरह पी लिए। तो मैं बैठ गई कैरम खेलने के लिए। जब कैरम खेल लूँगी तो फिर दोपहर का खाना बनेगा। तो आज खाने में बनने वाला है खीर पूरी। तो बाद में बनाऊँगी, थोड़ा बहुत खेल लेती हूँ। तो ये देखिए कैरम खेलते खेलते ये आ गए फ़र्स्ट, नन्या आ गई सेकेंड और मैं मुम्मू तो कुछ आता ही नहीं है तो हम लोग बस कुछ नहीं आ पाए। तो ये देखिए यहाँ पे हम मैं जा रही हूँ, मैं अपने ये वाला घर में जो घर बना है नया मतलब फ़र्स्ट फ्लोर पे तो वो अभी पूरा अच्छे तरह से फिनिशिंग नहीं हुआ है। तो सोची कि मैं आज आप लोग को दिखा देती हूँ कैसे क्या बना है। तो बस दो ही रूम बना है, ज़्यादा जगह नहीं था, छोटा ही जगह था वहाँ पे। तो दो कमरा बना है और एक बाथरूम बना है यहाँ पे। तो ये देखिए लकड़ा वगैरह सब रखा हुआ है, अभी हटा भी नहीं है यहाँ पे। तो यहाँ पे ये हो गया बाथरूम मतलब जॉइंट ही रहेगा लैट्रिन और बाथरूम। और ये एक हो गया आगे का कमरा। तो बस धीरे धीरे काम चालू है अभी यहाँ पे। होता क्या है, सर्दी में थोड़ा रोज़ नहीं आ पाते सब काम करने वाले तो काम भी धीरे धीरे चल रहा है। तो बस काम चालू ही है। तो उसके बाद मैं खाना बनाऊँगी खीर पूरी। कहते हैं कि पूजा पाठ के दिन घर में खीर पूरी बनना चाहिए, थोड़ा सा अच्छी खुशबू आनी चाहिए घर में। तो मैं वही बनाऊँगी आज। तो बस यहाँ थोड़ा घूम लेने आ गई थी, घूम लूँगी तो फिर जाऊँगी तो खाना बनाऊँगी। तो बस आज का यही ब्लॉग था। तो अब मैं जा रही हूँ खाना बनाने के लिए। तो खाने में तो वही है, खीर पूरी सब्ज़ी है, कुछ समझ भी नहीं आता है तो बस मैं यही बना देती हूँ त्यौहार के दिन में। तो बस वही बनाने के लिए अब जा रही हूँ मैं किचन में।
तो फ्रेंड्स, आप सभी को हैप्पी मकर संक्रांति। तो हम लोग का पूजा तो हो चुका है और आप लोग का भी पूजा हो ही चुका होगा। तो बस आज का ब्लॉग यही था कि सरस्वती पूजा हम लोग कैसे कर रहे हैं और शेयर कर रही थी मैं अपना नया वाला घर जो दो रूम और बना है, सटे हुए ही बना है, तो वही मैं आपसे शेयर कर रही थी। तो ये देखिए अनन्या मुँह में यहाँ पे खड़ी है भाई। नन्या
हेलो। हेलो।
तो बस यही है और इसे अभी बनाना है, बाकी है, पूरा तरह से काम नहीं हुआ है क्योंकि सर्दी के मौसम में डेली काम भी नहीं हो रहा है। तो जैसे ही पूरा हो जाएगा ज़रूर मैं आपसे शेयर करूँगी फिर से। तो मैं आपसे फिर से नेक्स्ट ब्लॉग में मिलती हूँ कुछ नई चीज़ों के साथ। तब तक के लिए बाय।